फ्रेंड्स, आप भी थक चुकी हैं, आपको भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रहे हैं, सारे रिपोर्ट नॉर्मल है, हर चीज़ हर काम करके आप थक चुकी हैं, तो एक बार इस चीज़ को ट्राई करके देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट कंसीव हो जाएगा। फ्रेंड्स, मैं आज से एक अपने चैनल पे विंटर जो है स्पेशल एपिसोड जो है शुरू कर रही हूँ। इसमें अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे, अगर आप लोग की राय होगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अपना फीडबैक, तो इस पे मैं और भी सारे वीडियो बनाऊंगी। अगर आपको भी, भी बेबी नहीं हो रहे हैं तो इसे भी एक बार ट्राई करके देखिए। अब विंटर के सीज़न आ रहे हैं और विंटर के सीज़न में बहुत सी चीज़ें ऐसी मिलती हैं जिसे कि आप अगर अपने दिनचर्या में, अपने खान पान में शामिल करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट इन तीन चार महीनों में ही कंसीव हो जाएगी। अगर ईमानदारी से प्रभु को याद करके, गॉड को याद करके, भगवान को याद करके आप अपना काम करते हो तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। जैसे कि एक बात आपने सुना होगा, एक कहावत आपने सुना होगा कि जहाँ चाह रहता है वहीं राह रहती है, कभी ज़िंदगी से हार नहीं माननी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको इस विंटर के सीज़न में जो भी मैं चीज़ बताती हूँ वो चीज़ को आप फॉलो करो, आप अप्लाई करो। अगर दवा कर करा करा के थक चुके हो तो आपको हंड्रेड परसेंट कंसीव हो जाएगा। ये मेरा आपसे वादा है कि मैं आपको बेबी दे के रहूँगी और आपको अपने आप से भी वादा करना है कि आपको अपना गोद भरना है, कभी निराशा नहीं होना है। अब चलिए अपने मेन टॉपिक पे आते हैं। फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ कि हमारे चैनल से आप लोग जुड़ गए होंगे, जुड़ गए होंगे तो thank you. अगर नहीं जुड़े हैं जुड़े होंगे तो जुड़ जाइए। सबसे पहले देखिए, विंटर का सीज़न ऐसा होता है, इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है, हरे भरे सब्जियां मिलती हैं, हरी भरी जो है रंग बिरंगे फल मिलते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलती है जो कि पूरे सीज़न नहीं मिलती है। हर सीज़न में अलग-अलग चीज़ें मिलती हैं। तो इस सीज़न में काफ़ी सारे फल और सब्जियां मिलती हैं जिसको कि आप डेली के दिनचर्या में शामिल करके अपना pcod, थायराइड, period की प्रॉब्लम, infertility की प्रॉब्लम, सारी प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपकी अंडे की क्वालिटी अच्छी नहीं बन रही है, आपके स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं बन रही, स्पर्म की क्वांटिटी अच्छी नहीं बन रही है, तो इसको भी इस खान पान से आप जो है सॉल्व कर सकते हैं, अगर करना चाहेंगे तो। अगर आप नहीं करना चाहेंगे तो भी कुछ नहीं हो सकता, लेकिन जब जब आप करना चाहेंगे तो आप कर सकते हैं। सबसे पहले एक नज़र डालते हैं कि इस मौसम में कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं और कौन-कौन से हरे भरे जो है फल मिलते हैं, रंग बिरंगे फल मिलते हैं। सबसे पहले तो आपको इस मौसम में ऑरेंजेस काफ़ी आने लगते हैं। इसके बाद आपको गुआवा काफ़ी मिलते हैं, यानी कि अमरूद काफ़ी अच्छी क्वालिटी में और अच्छी मतलब अच्छी क्वालिटी में अच्छी मात्रा में मिलती है। इसके बाद कीवी, कीवी बहुत ज़्यादा मिलता है इस सर्दियों में। इसके बाद डेट्स भी बहुत ज़्यादा मिलते हैं। इसके बाद आपको मौसमी मिलती है। इसके अलावा आपको जो नाशपाती होती है ना, वो भी मिलना स्टार्ट हो जाती है इस मौसम में। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, होती हैं जो कि आपको इस मौसम में मिलती हैं। तो इस मौसम का आपको भरपूर आनंद उठाना है और अपना infertility को दूर करना है, एग की क्वालिटी को अच्छा बनाना है और स्पर्म की क्वालिटी को अच्छा बनाना है। सबसे पहले बात करते हैं ऑरेंज में। देखिए फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि ऑरेंज एक खट्टा साइट्रिक फल होता है, खट्टा फल होता है। तो इसमें आपको क्या करना है, खट्टे जो इसमें इसमें विटामिन सी अच्छी से अच्छी मात्रा में पाई जाती है ऑरेंज में, खट्टे फलों में फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में पाई जाती है, जो कि आपके अंदर जो भी समस्या है, pcod है, थायराइड है, इसके अलावा अगर आपके अंदर जो है ओवोल्यूशन नहीं हो रहा है तो एग की क्वालिटी को बहुत ही अच्छा बनाता है, जिससे कि आपके अंदर ओवोल्यूशन की प्रक्रिया होती है और एग निकलता है। फ्रेंड्स, एक एक मैं फलों के बारे में बताने लगूंगी तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि इन सारे फलों को आपको बिल्कुल ही अपने डाइट में शामिल करने हैं। एक दिन एप्पल शामिल करिए, इसके बाद एक, एक दिन एवोकाडो शामिल करिए, यानी कि इन सारे फलों को, मौसमी है इसको आप इस जूस की फॉर्म में लीजिए, संतरा है, ऑरेंज है, इसको जूस के फॉर्म में लीजिए। इसको जो फल होते हैं इसको सुबह के कोशिश करिए कि सुबह के जो ब्रेकफास्ट करते हैं उसमें आप इस इन फलों को शामिल करिए और एक फल एक दिन में आपको लेने ही लेने हैं। इन फलों को अगर आप इस्तेमाल करती हैं अपने दिनचर्या में तो काफ़ी आपको बेनिफिट होगा। इसके अलावा आप एप्पल को और स्ट्रॉबेरी को और गुआवा को अपने जो रूटीन है, जो दिनचर्या है, उसमें आप 12 बजे के पहले इन तीनों फलों को आपको या फिर मौसमी का जूस है ले लेना है। इससे क्या होता है कि जो भी आपको थायराइड की प्रॉब्लम है या फिर थायराइड की वजह से इन्फ्लामेशन है या फिर एग की क्वालिटी अच्छी नहीं बन रही है या फिर आपके ओवोल्यूशन अच्छे से नहीं हो रहा है, तो इन सारे चीज़ों में भर भर के न्यूट्रिशन होते हैं, भर भर के हर चीज़ मिलते हैं, जिससे कि आपके इन सारे समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इन फलों को आप तीन महीने रेगुलर रेगुलर बेसिस पे लीजिए और 12 बजे से पहले लीजिए। देखिए, हमारी डाइट में टाइम भी काफ़ी मैटर करता है। टाइमिंग से लेंगे कोई भी चीज़ टाइम से तो ये आपको काफ़ी बेनिफिट देगी। अगर आप स्ट्रॉबेरी को लेना चाहते हैं तो स्ट्रॉबेरी को स्मूदी में ले सकते हैं या फिर ओट्स बना रहे हैं ओट्स मिल में ले सकते हैं, किसी भी चीज़ में स्ट्रॉबेरी को ले सकते हैं। कहने का मेरा मतलब है सब मिला के ये कि आप इन फलों को, अगर आप infertility के शिकार हैं, आपका ओवुलेशन समय से नहीं हो रहा है, आपका एग की क्वालिटी अच्छे से नहीं हो रही है, तो इन फलों को अपने दिनचर्या में ज़रूर ज़रूर वेरी इंपॉर्टेंट है, शामिल करिए इस विंटर में। अब ये बहाना आपका नहीं चलेगा कि ये सारी फलें तो नहीं मिल रही है, विंटर का सीज़न आ रहा है, ये सारी फलें फलें बिल्कुल आपको मिलेंगी, मिलेंगी ही मिलेंगी। अब मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं कि इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होता है। देखिए फ्रेंड्स, कुछ फल मीठे होते हैं, कुछ फल खट्टे होते हैं और कुछ फल खट्टे और उसमें मिठास दोनों होता है। तो आपको इन फलों को लेना कैसे है? देखिए, सबसे पहले अगर आप इसका पूरी बेनिफिट चाहते हैं तो आपको खट्टे जब साइट्रिक वाले फल ले रहे हैं, संतरा ले रहे हैं, मौसमी ले रहे हैं, तो उसके साथ आप मीठे फलों को मत शामिल, कॉम्बिनेशन में बना के मत लीजिए कि खट्टा ले लिया उसी में मीठा डाल दिया। जी नहीं, ये आपको नुकसान करेगा और आप जो चीज़ के लिए इस चीज़ को ले रहे हैं वो आपका काम नहीं होगा। तो आपको खट्टा फल लेना है तो केवल खट्टा ही लेना है, मीठा फल लेना है तो केवल वही लेना है। इसके बाद जब खट्टा मीठा दोनों, किसी किसी चीज़ में खट्टा और रहता है, जैसे एप्पल हो गया, उसमें आपको हल्की सी खटास रहेगी, हल्की सी मिठास रहेगी, तो इसको लेना है तो केवल इसी फल को लेना है, इसमें कॉम्बिनेशन करके नहीं लेना है। दूसरी बात, डेट्स आपको डेली लेना है। डेट्स के छत्तीस वैरायटी होते हैं जो कि विंटर में पूरी की पूरी वैरायटियाँ मिलती हैं, तो इसको अपने जो दिनचर्या में ज़रूर शामिल करना है, इसको आपको भूलना नहीं है।
इसके बाद
बाद मैं अगला जो एपिसोड लेकर आने वाली हूँ, ये लेकर आने वाली हूँ कि आपको विंटर में कौन सी चीज़ें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए जिससे कि आपको आपका जो pcod infertility है उसको प्रभावित करे। तो I hope कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले।